होटल में जब वो आतंगवादी आखे चारों वर्स करने लगे तो बताते हैं कि चारों और करने तो उस समय जो उनके अपलोईस थे मुश्किल से 500 अपलोईस थे और 500 में करीब तो उसमें हिंदुस्तान लेवर के बड़े बड़े ओफिसल्स को मीटिंग था इतवाक से उसमें और बाकी 400-500 रुपे चिल्डर जैसे कोई वोटल में जा करके खाना करते रेश्ट्रेंट वह से इस प्रकर सत्रह सो थे और उसके बाद में एक्सिडेक्ट हुआ एक तीन-चा मालूम नाम हो जाएगा लेकिन फेल होगे क्यों फेल हुआ 17 सोन मुष्किल से 75 लोगी 75 लोगी ड़त हुए 75 लोगी ड़त हुए 75 में भी बताते हैं कि 50% से अधिक 50 करीब करीब 50 जो है ना सिर्फ वहां के ता जुटल के एंपलोर की ड़त ही क्यों हुआ अब देखे उसमें पूला है कि उसमें फिर अर्वाइड उनिशावर्त की तो उसे ने बोला है हमारे तो ऐसी कोई ट्रेनिंग स्कीम नहीं चलता है कि अरे बईया कोई कि मिलिटरी वाले हो दूश्मान आए तो तु पहले मर जाना ऐसी का प्रिलियंट स्टूडेंट्स को नहीं लेती है कि जैसे बंबाई में बैंगलोर में इधर उदर जा करके क्यांप करके नहीं लेती है बच्छा सेकंड अड़ते हैं सेधो को पर फागियो गिंगी स्कुल्स रजब करते तुस्रों को प्रतिवार क्याशिकों करते हैं लोगो अलेकर टे estado ले जने सेलख्शन भी कोई बड़े लिए नहीं जिए ऐसे चुटी चुटी ङूटी प्लेस्सें लेते हैं लिए Bodnas तो बोलते हैं वोई एंप्लोईस्टा वोई आवड इंवेश्टी निसकर्ष निकाला इनको कोई ट्रेनिंग नहीं दी गई लेकिं इनका जो एंटिटूड को देख करके जिस तरह से अप्लोई कुलते हैं वह एंपलते हैं आई क्यों करते हैं इमोशनल इंटलजेंसी को कुरी जिम्मेदारी उसकी थी तो बताते हैं वो जो लेडी है एक लिखी है एंदुस्तार यूनिलिवर वाले जो कोई ऑफिसर थी वो बोलते हैं मैं साड़ी पाइनी बार आयो जब मुझे तिसरे मंजल से लीचे उतारा जा रहा था उसमें यह लड़की आकर के मदद की मै मेटा तुम भी आजाओ बोले नहीं मैं नहीं आ सकती मेरे जिम्मेदारी है आपके जैसे 75 लोग है उनके जिल्दगी बचा क्या उसको कभी भी नहीं लगा क्यों जो चोटी-चोटी बच्चे मेरे मरने के पाद कि क्या होगा वो जब उससे भी इंटेलू लिया गया तो उस के साथ ने अपना कर्तव निवा करो क्यों कर रहें क्योंकि उनको मालूमता है कि कहां पर सिर्टिसिटी का स्विच है संग तहां पर पंप ऑपरेटों से तीन तीन तक ठेरा जमा के रखे तहां तंगवादी तब उस समय मिलिटरी वाले बाहर से आ रहे हैं तेकिन उनको थो उसे परकार हम लोगे जो आज का टॉपिक गया है क्या हम कैसी खुश रहें